दोस्तों, क्या आपके भी घुटने में दर्द रहता है? क्या आपके भी घुटने से कटकट की आवाज आती है? क्या आप भी जब कभी हाफ किलोमीटर या 1 किलोमीटर चल लेते हैं तो काफ़ी घुटने में दर्द होने लगता है, या फिर सो के जब उठते हैं उस समय काफ़ी स्टिफनेस रहता है, या फिर जब सीढ़ियाँ चढ़ते हैं तो दर्द होने लगता है, या फिर बहुत देर तक या 10 मिनट 15 मिनट तक खड़े रह जाते हैं तो घुटने में दर्द होने लगता है, तो कहीं ना कहीं आपको घुटने का ऑस्टियोआर्थराइटिस डेवलप कर रहा है। आप आज ही संभल जाएं और आगे उससे ना बढ़े, इसलिए आज से ही अगर एक्सरसाइज करना शुरू कर देंगे तो मैं समझता हूं आप उसे 100% घर बैठे ही ठीक कर सकेंगे। लेकिन वैसे व्यक्ति जिनको काफ़ी दिनों से घुटने का दर्द है वो भी अगर इस एक्सरसाइज को कर लेते हैं, या उनका घुटना टेढ़ा भी होने लगा है, या फिर चलने में काफ़ी तकलीफ होती है, घर में भी चलना मुश्किल हो जाता है, तो उनके लिए भी यह एक्सरसाइज काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखिएगा और इस एक्सरसाइज को घर पे 5-6 दिन भी करके देखिएगा तो आपको लगेगा कि हाँ यह काम करता है। और आप अगर इसे 20 से 25 दिन कर लेते हैं तो आप अपने घुटने के दर्द को 100% ठीक भी कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर मुकेश कुमार और आप देख रहे हैं Sanjivani Health Solution. दोस्तों, वैसे व्यक्ति जो अपना एक्सरे करा लिए हैं और डॉक्टर को दिखा लिए हैं तो उन्हें तो पता चल गया होगा कि उनका ऑस्टियोआर्थराइटिस किस ग्रेड में जा चुका है। ग्रेड 1 है, 2 है, 3 है, 4 है। लेकिन वैसे व्यक्ति जो अभी एक्सरे नहीं करवाए हैं, अभी कुछ दिनों से उनको दर्द होना शुरू हुआ है, तो उन्हें कैसे पता चल पाएगा कि उनका घुटने का ऑस्टियोआर्थराइटिस किस ग्रेड में है? सबसे पहले मैं बता दूं कि अगर ग्रेड 1 होता है किसी भी व्यक्ति को तो सबसे पहले स्टार्ट होता है उनका, कभी 1 किलोमीटर या 2 किलोमीटर चल लेते हैं तो उनको घुटने में दर्द हल्का हल्का होने लगता है। 1-2 महीना 3 महीना होता है, मॉर्निंग वॉक पे जाते हैं तो और ज़्यादा होने लगता है, सीढ़ियाँ चढ़ते हैं तो दर्द होने लगता है, तो हम उसे ग्रेड 1 ऑस्टियोआर्थराइटिस कह सकते हैं। लेकिन उसे अगर हम इग्नोर करते हैं, डॉक्टर को नहीं दिखाते हैं, एक्सरे नहीं करवाते हैं, तो हमें पता नहीं चलता है, उसका हम और यूज करते जाते हैं ताकि हमारे घुटना भी सही से मूवमेंट हो सके, तो वह धीरे-धीरे और बढ़ने लगता है। फिर होता यह है कि हमारा घुटना भी सही से मुड़ता नहीं है। सही से मुड़ने का मतलब मैं समझा दूं, मैं दाहिना में करता हूं, अपने पैर को अपने शरीर में सटाने की कोशिश करता हूं। जैसे कि मैं अपने पैर को अपने शरीर में सटाने की कोशिश करता हूं, हाथ से पकड़ के पूरा का पूरा सट गया। लेकिन वैसे व्यक्ति जिनको ईयरलियर स्टेज में ग्रेड 1 हुआ है, ग्रेड 2 तक जाने लगा है, तो वो देखेंगे यहाँ तक सटाएंगे तो यहाँ पर उनको थोड़ा सा दर्द महसूस होगा, तो यह समझ सकते हैं कि उनका स्टेज 1 से स्टेज 2 तक जा रहा है। दूसरी बात, पहले स्टार्ट होगा किसी एक नी से, एक घुटने से, और उसके बाद कुछ दिनों बाद 6 महीने, 7 महीने या साल भर बाद दूसरे घुटने में भी तकलीफ होने लगेगा। तब वो डॉक्टर के पास जाएंगे, एक्सरे कराएंगे तो मालूम चलेगा कि एक ग्रेड 2 में जा चुका है तो दूसरा ग्रेड 1 में जा चुका है। तो इस तरह से हमारा ग्रेड 2 और ग्रेड 1 का तो डिफिनेशन हो गया। ग्रेड 3 में होता है कि हमारा घुटना सही से मुड़ता नहीं है, हम कितना भी कोशिश कर लें कितना भी कोशिश कर लें तो हमारा इतना तक ही रहेगा या इतना ही रहेगा या इतना ही रहेगा, तो हम इसे ग्रेड 3 भी कह सकते हैं। और जब एक्सरे कराएंगे तो, तो क्लियर हो जाएगा कि ग्रेड 3 में आ गया। लेकिन अगर ग्रेड 4 में पहुंच गया तो ये घुटना किसी किसी तो का तो है कि ये पहुंच जाता है, लेकिन जब यहाँ पर हम इस पटेला को, इस पटेला का जब हम एग्जामिन करते हैं तो मालूम चलता है कि ये पटेला भी जाम हो चुका है। हम जिस तरह से अगर मैं दिखाऊं तो मेरा पटेला बिल्कुल चारों तरफ मूवमेंट कर रहा है, आप देख रहे होंगे। ये जो कैरम बोर्ड का स्ट्राइकर होता है ना, उस टाइप का एक हड्डी होता है जो कि ऊपर से लिगामेंट से कनेक्टेड होता है, जिसको हम लोग टेंडन भी कहते हैं। तो ये टेंडन से कनेक्टेड होता है और इसको हम बायां दायां करते हैं, आगे पीछे करते हैं तो हो रहा है। लेकिन वैसे व्यक्ति जिनका फोर्थ स्टेज में जा चुका होता है तो उसमें पूरा का पूरा घुटना मुड़ता भी नहीं है, इतना मुड़ेगा या इतना ही मुड़ेगा, पूरा सीधा हो सकेगा लेकिन हो सकता है कि पूरा मुड़ेगा नहीं, या फिर पूरा अगर मोड़ लिए तो सीधा नहीं हो रहा है, या पूरा सीधा कर लिए तो मुड़ नहीं रहा है, तो हम उन्हें फोर्थ स्टेज भी कह सकते हैं। इस तरह से तो हो गया कि हम एक्सरे अगर नहीं कराए हैं तो हम ग्रेड 1, ग्रेड 2, ग्रेड 3 और ग्रेड 4 को कैसे डिफाइन करेंगे। अब हम स्टार्ट करते हैं कि कैसे हम इन सारी चीज़ों को घर में ही एक्सरसाइज करके ठीक कर सकते हैं। वैसे व्यक्ति जिनका ग्रेड 1 और ग्रेड 2 का है तो इसके पहले जो वीडियो में मैंने बनाया है उसको आप देख लें एक बार, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा उसका लिंक, या फिर पिन कमेंट में भी दे दूंगा। आप स्किप करके ना देखें वीडियो को, स्किप करके देखते हैं इसलिए कभी-कभी मैं तो देखता हूँ जिस वीडियो में मेरा व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है वहाँ पर भी कमेंट मुझे मिलता है कि सर अपना नंबर दीजिए। आप स्किप करके देखते हैं इसलिए आपको इस तरह के क्वेश्चन करने पड़ते हैं। तो ग्रेड 1 और ग्रेड 2 वाले के लिए हम एक लिंक दे देंगे जो कि पिन कमेंट में रहेगा, कमेंट में सबसे, अ, पहला कमेंट उसी में रहेगा, उसमें लिंक रहेगा, उससे आप देख सकेंगे कि हाँ ग्रेड 1 और ग्रेड 2 में हमें कौन सा एक्सरसाइज करना चाहिए। ग्रेड 3 और ग्रेड 4 में सबसे मेन प्रॉब्लम होता है कि हमारे घुटने का जो गद्दी होता है वहाँ पर जो सनेबिल फ्लूइड होता है, ग्रीस, ग्रीस होता है, वह कमने लगता है, कम जाता है, दोनों हड्डी आपस में सट जाता है या फिर सटने वाला होता है, तो उसे ग्रेड 3 कहते हैं। और कम्प्लीटली एक तरफ मेडियल साइड में, यानी कि हमारा हड्डी का जो इंटरनल, जैसे बायां पैर की मैं बात करूं तो यहाँ पर ये हड्डियां सटने लगती है या सट चुकी होती है, तो हम फोर्थ स्टेज कहते हैं उसको। और यहाँ पर ग्रीस भी कम हो जाता है या फिर हमारा जो पटेला है वह भी जाम हो जाता है, तो उसे हम कैसे छुड़ा सकते हैं। दोस्तों ग्रेड 3 और ग्रेड 4 में सबसे महत्वपूर्ण है कि हम एक्सरसाइज तो करेंगे, लेकिन थोड़ा सा उसके पहले होम रेमेडी के रूप में या फिर घरेलू उपाय के रूप में हम इस चीज़ को ज़रूर करेंगे। करना ये है कि हमारा जैतून का तेल है, जैतून का तेल को लगा करके यहाँ पर 3 से 4 एम एल या 5 एम एल या 6 एम एल मीन मैक्सिमम जितना आप लगा सकें, लेकिन 6 एम एल कम से कम यहाँ पर सुखाना है मुझे 4 से 5 मिनट के अंदर। आप जैसे ही यहाँ पर लगाएंगे, मैं थोड़ा सा लगा के दिखाता हूँ।
थोड़ा सा मैं पहले सिर्फ इसके चारों तरफ लगा दिया। इसके बाद अगर हम अपने, अपने पटेला को हम एग्जामिन करेंगे कि हमारा पटेला का मोमेंट हो रहा है कि नहीं। ये जो पटेला होता है, इस पटेला का मोमेंट हम देखेंगे कि हो रहा है कि नहीं। अगर हो रहा है तब तो अच्छी बात है, ग्रेड 3 में ही हैं आप, या फिर हो सकता है कि ग्रेड 4 में भी हो, लेकिन पटेला का मोमेंट हो रहा है तो ईयरलियर जल्दी आप रिकवर कर सकेंगे। लेकिन जिनका पटेला का मोमेंट नहीं हो रहा है, मैं आज 3-4 लोगों से मैंने बात किया, मैक्सिमम लोगों का ये प्रॉब्लम था कि सर पटेला का मोमेंट बिल्कुल नहीं हो रहा है। तो हमें सबसे पहले यहाँ से 4 से 5 एमएल तेल लगा करके, ओलिव ऑयल है, जैतून का तेल है, इसे लगा करके हम कोशिश करेंगे अपनी उंगलियों से बायां तरफ दबाने का, दायां तरफ दबाएंगे, यानी कि हम अपने पटेला को जो जमा हुआ है, जाम हो चुका है, उसको हम हिलाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि इसका नॉर्मल जो होता है वो होता है बिल्कुल फ्लेक्सिबल होता है, जिधर आगे पीछे बाएं दाएं हम पकड़ के कर सकते हैं। और ये अगर हमारा नहीं हो रहा है तो हम सबसे पहले करेंगे कि इसको आगे पीछे करने की कोशिश करेंगे। 5 दिन, 6 दिन, 7 दिन, 10 दिन लगे लगाना है, इसी तरह से हम मसाज करना है। मसाज जब करेंगे ना तो मसाज करने के बाद चारों तरफ से इस तरह से पटेला के चारों तरफ मसाज करें, ठीक है। थोड़ा सा दर्द हो सकता है, आप खुद से करेंगे तो हो सकता है कि उतना ज़्यादा दर्द नहीं हो, क्योंकि आप अपना सह लेंगे, जितना सह रहे हैं उतना ही करेंगे। दूसरे से कराएंगे तो ज़्यादा तकलीफ होगी, इसलिए खुद करना ही होगा, ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो हम चारों तरफ से इस तरह से उंगली लगा करके इसे आगे पीछे कोशिश करेंगे, थोड़ा-थोड़ा दर्द हम सहेंगे और देखेंगे कि 4 से 5 दिन, 6 दिन, मैक्सिमम 8 से 10 दिन होते होते यह पटेला बिल्कुल अपनी जगह से हिलने लगेगा और बाएं दाएं होने लगेगा। इसके बाद भी 5-6 दिन हमें ज़रूर मसाज करना है और मसाज शुरू दिन से ही मसाज भी करना है और उसको हम 5 मिनट तक सेकाई भी कर लेंगे। सेकाई करने के लिए हम जेली पैड का उपयोग कर सकते हैं या हीटिंग पैड का उपयोग कर सकते हैं। किसी भी चीज़ से, हीटिंग पैड से या फिर जेली पैड से यूज़ कर सकते हैं। एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे। तो ये थर्ड स्टेज के लिए हो गया या फोर्थ स्टेज के लिए हो गया। हम पटेला का मूवमेंट करा लिए हैं। अब हम जो करेंगे, पहले के वीडियो में बताया हुआ है कि हमें कुछ नहीं, अपने पंजों को आगे पीछे करना है, आगे पीछे आगे पीछे, 30-30 बार करें, 40 बार करें, 50 बार करें, आप जितना करेंगे ज़्यादा उतना ज़्यादा आपको फायदा होगा, ठीक है। तो इस, इस एक्सरसाइज को आगे पीछे करने वाले एक्सरसाइज को भी हम 40 बार 50 बार कर लेंगे। उसके बाद थोड़ा सा हम कोशिश करेंगे कि किसी चीज़ के ऊपर हम अपने पैर को रख लें ताकि हमारा एड़ी फ्री हो जाए। एड़ी मेरा फ्री हो जाएगा तो हमें घुमाने में यानी कि रोटेट करने में मदद मिलेगा। तो हम इसको इस तरह से क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज बीस तीस रिपीटेशन इसके भी हम करेंगे, चालीस करेंगे, पचास करेंगे। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसको सौ भी कर सकते हैं, ठीक है। एंटी क्लॉकवाइज और क्लॉकवाइज दोनों पैर से कर लेंगे, दोनों पैर में प्रॉब्लम है तो। इसके बाद हमें कोशिश ये करना है कि सबसे पहले ये देखना है कि हमारा पूरा घुटना मुड़ता है कि नहीं। अगर वैसे व्यक्ति जिनका पूरा घुटना नहीं मुड़ता है और इतना ही रहता है, तो हम क्या करेंगे कि अपने घुटने के अंदर इस टॉवेल रोल को लगाएंगे और उसके बाद नीचे से कोशिश करेंगे अपने ऊपर खींचने की, है ना। अपने से हाथ से ही अगर खींचेंगे इसको तो देखेंगे कि यहाँ पर थोड़ा सा हार्डनेस महसूस हो रहा है। किसी किसी को तो रिलैक्स भी महसूस हो सकता है, किसी किसी को थोड़ा सा दर्द बढ़ सकता है। तो हम जब दर्द बढ़ने लगेगा तो हम थोड़ा सा रुक जाएंगे और थोड़ा सा यहाँ पर पैर को नीचे टिका लिए, है ना, पैर को नीचे टिका लिए। उसके बाद अपना वेट देना शुरू करेंगे इस पे, है ना। आगे पैर को करेंगे तो हमारे शरीर का आधा शरीर का वेट इस पे जा रहा है। देखेंगे दर्द अगर बढ़ गया वहाँ पर रुक जाएंगे, पाँच सेकेंड, दस सेकेंड, बीस सेकेंड, जितना देर रुक सके, उसके बाद फिर नॉर्मल, ठीक है। अब हम ये पूरे टॉवेल को कप, बिल्कुल पकड़ लिए हैं अपने घुटने के नीचे। कभी-कभी कोई कोई व्यक्ति बोले हैं कि सर टॉवेल लगा, टॉवेल के जगह पर तकिया या कुशन लगा सकते हैं क्या? नहीं, ये हमके रोल करके हमको करना क्या है, इसके जस्ट नीचे हमको लास्ट छोर पे लगाना है। ये मेरा खाली रहेगा, ये जब खाली रहेगा तभी यहाँ पर जो मेरा गैप कम हो गया था धीरे-धीरे बढ़ने लगेगा और इस तरह से हम इस पर वेट दे सकते हैं। इसके बाद अगर हम इसको नहीं कर सकते हैं, ये बहुत सारे लोगों का हो सकता है कि ये, आ, कंप्लेन हो या कि हम सर ऐसे नहीं कर सकते हैं, दर्द बहुत ज़्यादा बढ़ने लगता है। आप कुछ ना करें, आप बिल्कुल लेट जाएं, पेट के बल लेट जाएं, पेट के बल लेट जाएं और देखें अपने हाथों से भी रख सकते हैं, किसी आदमी से सपोर्ट भी ले सकते हैं इस तरह से अपने घुटने के नीचे। और उसके बाद बिल्कुल हम पेट के बल लेट गए हैं और अपने इसको जितना हो रहा है हमसे उतना हम खींचने का कोशिश कर रहे हैं ताकि हमारा वहाँ पर जो गैप कम हो गया है वह धीरे-धीरे बढ़ने लगे, ठीक है। तो इसे भी कम से कम हमको बीस से तीस रिपीटेशन करना है। अब इसमें एक रिपीटेशन कितना कहलाएगा, सपोज कीजिए कि मैं यहाँ पर खींच करके जहाँ तक पहुँच रहा है वहाँ तक मैं रखा, बीस सेकेंड रुकेंगे नॉर्मल, ठीक है। हम जिस तरह से पकड़ सकें, ध्यान रहे यह जो टॉवेल है बिल्कुल नी के अंदर रहेगा, ऐसा नहीं कि हाँ हम बिल्कुल यहाँ पर पिल्लो रखेंगे, पिल्लो नहीं, बिल्कुल रोल करके हम टॉवेल को रखेंगे।
और उसके बाद अपने घुटने को पीछे की तरफ से भी हम पकड़कर इस तरह से खींचेंगे। हम इस तरह से अपने शरीर की तरफ खींचने का कोशिश करेंगे, इससे भी हमारा यहाँ पर गैप बढ़ेगा और धीरे-धीरे वह गैप नॉर्मल होगा। नॉर्मल नहीं भी होता है, हमें सिर्फ 1 एम एम भी गैप बढ़ा लें अगर हम, तो हमारा दर्द उसी समय से बहुत हद तक कम हो जाता है। क्यों? क्योंकि हमारा जो हड्डियां होती है ना, हड्डियां आपस में जब चिपकने लगती है, हड्डी के बीच में कुशन होता है और उस कुशन में सनोवियल फ्लूइड होता है। तो जब हड्डियां सटने लगती है तो सनोवियल फ्लूइड वहां पर का सूख चुका होता है, ठीक है। तो इस एरिया में लेटरल भाग में सनोवियल फ्लूइड होता है। तो जैसे ही मेरा ये हड्डी चिपक गया है वहां पर तो दर्द होगा ही होगा, लेकिन जैसे ही हल्का सा भी हड्डी गैप बढ़ेगा तो हमारा दर्द उसी समय बहुत हद तक कम हो जाता है। अगर आप मेरे द्वारा बताए गए एक्सरसाइज को डेली बेसिस पे कर रहे हैं तो आपको कितना बेनिफिट हुआ है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, ताकि हमें भी पता चले कि लोग हमारे साथ कितने मेहनत कर रहे हैं। मैं जान रहा हूँ जब भी मैं कंसल्टेंसी बुक करता हूँ, लोगों से बात करता हूँ, तो उनका यही रिप्लाई रहता है कि सर आपका एक्सरसाइज मैंने 5 दिन किया, 10 दिन किया, मुझे 50% या 40% की राहत मिली, मुझे अच्छा लगने लगा। तो मैं सोचा कि प्रॉपर वे में मैं कंसल्टेंसी लेकर के ही आप, आपसे बात करके ही तब एक्सरसाइज करूं, क्योंकि मुझे बहुत फ़ायदा हुआ है। इसलिए मैं पूछ रहा हूं कि अगर आप भी डेली बेसिस पर मेरा एक्सरसाइज कर रहे हैं तो एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए कि हाँ सर मैं कर रहा हूँ और मुझे इतना परसेंट का फ़ायदा हुआ। दोस्तों उम्मीद है कि वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें अगर चैनल पर नए हैं तो बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि भविष्य में आने वाले हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।